नमस्कार, VKB news के प्राइम टाइम news में मैं ऐश्वर्या शिंदे आप सभी का स्वागत करती हूं। VKB news के सभी दर्शकों को कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
नागपुर जिला अधिकारी के रूप में डॉक्टर विपिन इटनकर की नियुक्ति, आर विमला का तबादला। सात साल में देश भर के आधे प्रशिक्षित युवा बेरोजगार, देश में कुल सत्तर लाख पचहत्तर हजार युवाओं ने किया प्रशिक्षण प्राप्त। और shivsena पदाधिकारी को मिली गर्दन काटने की धमकी, नूपुर शर्मा के समर्थन में की थी पोस्ट।
अब खबरें विस्तार से। नागपुर के कलेक्टर are Vimla का तबादला कर दिया गया है और उनके स्थान पर नांदेड़ के मौजूदा कलेक्टर डॉक्टर विपिन इटनकर को नियुक्त किया गया है। उन्हें तत्काल नए पद का कार्यभार संभालने को कहा गया है। दिलचस्प बात यह है कि डॉक्टर इटनकर मूल रूप से विदर्भ के ही रहने वाले हैं।
आर विमला को पुणे में महिला एवं बाल कल्याण आयुक्त के पद पर स्थानांतरित किया गया था। उन्होंने जुलाई दो हज़ार इक्कीस में नागपुर के कलेक्टर का पद स्वीकार किया था। उनका यहाँ काम करने के लिए एक छोटा कार्यकाल था। नए कलेक्टर डॉक्टर विपिन इटनकर दो हज़ार चौदह बैच के आई ए एस अधिकारी है। उन्होंने केंद्रीय लोक सेवा आयोग की परीक्षा में राज्य में प्रथम और देश में चौदहवां स्थान प्राप्त किया था। उन्होंने सरकारी मेडिकल कॉलेज नागपुर में एम बी बी एस किया। नागपुर उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का गृहनगर है। चार्टर्ड अधिकारी यहां काम करने को आतुर है। वो हाल के दिनों में नागपुर के तीसरे जिला कलेक्टर है। इससे पहले सचिन कुर्वे, रविंद्र ठाकरे इस पद पर कार्यरत थे।
अवैध व नकली शराब की बिक्री की संभावना को ध्यान में रखते हुए वरिष्ठ अधिकारी विजय कुमार थोरात के मार्गदर्शन व निर्देश में निरीक्षक ने अपने क्षेत्र में विशेष टीम के माध्यम से संदिग्ध मार्ग पर तलाशी अभियान चलाया, जिसमें एक खाली वाहन में उन्हें स्पिरिट के ड्रम मिले हैं।
सत्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को दोपहर में अवैध यातायात की जानकारी पुलिस को मिलने पर उन्होंने कुही में बुटीबोरी रोड पर सड़क के दाहिनी ओर संदिग्ध ट्रक का बारीकी से निरीक्षण किया। तहकीकात में पता चला कि ट्रक की लंबाई अंदर की तरफ कम थी। चालक की सीट के पीछे वोल्ट को किसी प्रकार के गुप्त परिवहन के लिए विशेष रूप से डिजाइन किया गया डिब्बा मिला। इस मामले में आयशर कंपनी के two one one zero L H S D छह पहिया वाहन, जिसकी कुल अनुमानित कीमत तीस लाख तेरह हजार रुपए है, जब्त किया गया। इस मामले में वाहन में मिले दस्तावेजों के अनुसार संजय कांता प्रसाद कदम चालक है और वो मौके से फरार हो गया। आरोपी के खिलाफ Maharashtra निषेध अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है। इसमें दो सौ लीटर स्पिरिट के दस ड्रम भी जब्त किए गए।
जिल्ह्यात अवैध व बनावट दारूंच्या संभावना लक्षात घेता काल दिनांक सतरा ऑगस्ट दोन हजार बावीस रोजी आमच्या चार निरीक्षकांच्या टीम उमरेड भागात आणि उमरेडच्या ग्रामीण भागात गस्त व शोध मोहिमेकरिता पाठविण्यात आली होती. त्या मोहीम दरम्यान वडद ते बुट्टीबोरी रोड या रस्त्यावर एक वाहन संशयितरित्या उभा आहे अशी आमच्या टीमला माहिती मिळाली. त्या माहितीच्या आधारे त्या वाहनाची त्या टीमने तपासणी केली असता त्या वाहनमध्ये सक्षम प्रथमदृष्ट्या असा वाटला की त्याची बाहेरून लांबी जास्त आहे, परंतु डाल्याची लांबी कमी दिसतो आहे आतमधून बघितल्यानंतर. मग त्या डालाच्या पूर्ण पाहणी करून त्याचे नट बोल्ट उघडले असता डालाच्या आतमध्ये एक चोर कप्पा त्यांनी ड्रायव्हर सीटच्या मागे बनवला होता आणि त्या चोर कप्प्यामध्ये एकूण दहा ड्रम दोनशे बल्क लिटरचे दहा ड्रम, ज्यामध्ये स्पिरिट म्हणजे शुद्ध मद्यार्क ज्याला आपण म्हणतो ते त्याने त्यामध्ये लपून ठेवला होता. ते सगळं तपासणी केल्यानंतर त्या ड्रममध्ये प्रथमदृष्ट्या स्पिरिट असल्याची खात्री झाल्यानंतर आमचे फ विभागाचे निरीक्षक श्री विजय थोरात यांनी ते गुन्हा नोंद केलं. त्यामध्ये आयशर कंपनीची ट्रक आहे ते, ज्याचे क्रमांक एम एच चाळीस सी डी चौतीस एकवीस या क्रमांकाच्या वाहनामध्ये हे दहा ड्रम स्पिरिटचे मिळून आलेले आहे. त्या ठिकाणी कुठलाही माणूस उपलब्ध नव्हता त्या ट्रकच्या आजूबाजूला आणि त्या ट्रकच्या कॅबिनची झडती घेतल्यानंतर त्यामध्ये जे कागद मिळाले त्या कागदावरून गाडी मालकाचं नाव संजय कांताप्रसाद कर्दम, राहणार जुनी अजनी वस्ती नागपूर असा ते ॲड्रेस मिळाल्यानंतर त्या इस्माला सध्या या गुन्ह्यात आरोपी करण्यात आलेला असून तो तिथून फरार आहे, त्याचा शोध सुरू आहे. ट्रक आणि दहा ड्रम स्पिरिट अशा एकूण तीस लाख तेरा हजार रुपयाचा मुद्देमाल या गुन्ह्यामध्ये जप्त करण्यात आलेला आहे आणि गुन्ह्याचा पुढील तपास निरीक्षक राज्य उत्पादन शुल्क फ विभाग श्री विजय थोरात हे करत आहे.
किती आरोपी झाले यामध्ये?
सध्या एक आरोपी विरुद्ध इस्माविरुद्ध आपण गुन्हा नोंदवलेला आहे. पुढील तपास सुरू आहे. हा चालक मालकाचं नाव आपल्याला त्या कागदपत्रामध्ये मिळालेलं आहे. नाही, हे वडद ते बुट्टीबोरी रस्त्यावर उभा असलेला मिळालेला आहे.
तपास शांती. हां,
नाही, आता सुरू आहे, तपास सुरू आहे.
बेंगलुरु राजधानी एक्सप्रेस में मिलने वाले नाश्ते में इल्लियां मिलने की चौंकाने वाली घटना के बाद यात्री अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। यात्रियों ने आरोप लगाया है कि ये जानलेवा खेल है। लंबी यात्रा के दौरान भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम के बेस किचन के माध्यम से ट्रेन में भोजन और नाश्ता उपलब्ध कराया जाता है। इससे स्पष्ट है कि ये घटिया किस्म का है। केंद्र सरकार द्वारा युवाओं को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए शुरू की गई प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत सात साल में कौशल प्रशिक्षण लेने वाले देश के कुल प्रशिक्षित युवाओं में से आधे को ही रोजगार मिला है।
कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय से मिली जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की शुरुआत दो हज़ार पंद्रह से की गई थी। तब से तीस जून दो हज़ार बाईस तक इस योजना के तहत अल्पावधि प्रशिक्षण समूह से देश में कुल सत्तर लाख पचहत्तर हजार युवाओं ने प्रशिक्षण प्राप्त किया है। इनमें से चौबीस लाख सोलह हजार युवाओं को विभिन्न निजी या सार्वजनिक संस्थानों में रोजगार के अवसर मिले। जहां तक Maharashtra की बात है तो कुल तीन लाख तिरपन हजार छह सौ दो अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण दिया गया। इनमें से अस्सी हजार आठ सौ पाँच अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिली। विभाग की ओर से दावा किया गया है कि योजना के दिशा निर्देशों के अनुसार उम्मीदवारों की भर्ती न्यूनतम वेतन या इससे अधिक देने वाली कंपनियों में की जा रही है।
खबरों के सिलसिले में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश, पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, three sixty-five Gandhinagar, L A D College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Boss ने मीटिंग बुलाई।
बाहर बाहर उठो बैठो।
तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। कॉल और विजिट करें W W W dot piles fistula cure dot com.
ब्रेक के बाद आप सबका फिर से स्वागत है। पवनी वन क्षेत्र के अंतर्गत सावरला वन क्षेत्र में एक बाघ के हमले में रमेश मोतीराम भाजीपाले मारे गए। ये घटना गुरुवार को सामने आई। इससे ग्रामीणों में दहशत फैल गई है।
बुधवार को रमेश भाजीवाले जंगल के पास खेत में मवेशियों को चराने गए थे, तभी एक झाड़ी में छिपे बाघ ने उन पर हमला कर दिया। देर शाम तक रमेश के घर नहीं आने पर परिजन तलाश करने लगे। उसका शव आज सुबह ग्रामीणों को क्षत विक्षत अवस्था में मिला। घटना की सूचना वन रक्षक वंजालवार को दी गई। पवनी वन परिक्षेत्र कार्यालय के आर एफ ओ बरसागड़े ने टीम के साथ मौके का निरीक्षण किया और पंचनामा किया और शव को पोस्टमार्टम के लिए ग्रामीण अस्पताल पवनी लाया गया। लगातार हो रही इन घटनाओं से क्षेत्र में दहशत का माहौल है।
रेल प्रशासन द्वारा यात्रियों को अक्सर सलाह दी जाती है कि चलती ट्रेन से नीचे ना उतरे, चलती ट्रेन में चढ़ना खतरनाक है। हालांकि यात्री ऐसा करने की हिम्मत करके अपनी ही जान जोखिम में डालते हैं। ऐसा ही एक हादसा गोंदिया रेलवे स्टेशन पर हुआ। एक युवती को जब पता चला कि वो गलत ट्रेन में चढ़ गई है, तब चलती ट्रेन से प्लेटफॉर्म पर कूद गई, लेकिन कूदने के बाद वो ट्रेन के नीचे घसीटती चली गई। लेकिन तभी ड्यूटी पर तैनात रेलवे सुरक्षा बल का सिपाही दौड़ता हुआ आया। उसने युवती को बाहर निकाला और उसकी जान बचाई।
समता एक्सप्रेस सत्रह अगस्त को हमेशा की तरह गोंदिया रेलवे स्टेशन पहुंची। रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर वो अपनी अगली यात्रा के लिए निकली। एक युवती आनन फानन में ट्रेन में चढ़ गई। हालांकि उसने महसूस किया कि वो गलत ट्रेन में सवार हो गई। बिना कुछ सोचे समझे वो चलती ट्रेन से प्लेटफॉर्म पर कूद गई। प्लेटफॉर्म पर गिरते ही वो ट्रेन के नीचे घसीटते चली गई। ये देख ड्यूटी पर तैनात रेलवे सुरक्षा बल के सिपाही प्रमोद कुमार ने बिना देर किए अपनी जान जोखिम में डालकर युवती को किनारे कर दिया। पूरी वारदात रेलवे स्टेशन पर लगे सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। प्रमोद कुमार की दूरदर्शिता ने बहुत ही कम समय में लड़की की जान बचाई। प्रमोद कुमार इस युवती के लिए फरिश्ता निकला। इस वीरतापूर्ण कार्य के लिए उनकी काफी सराहना की जा रही है।
सदर थाना अंतर्गत shivsena के कार्यकर्ता मोहननगर निवासी लॉरेंस ग्रेगरी ने पंद्रह अगस्त को फेसबुक पर एक पोस्ट डाली थी, जिसमें नूपुर शर्मा के समर्थन की बात भी लिखी थी। जिसके बाद लॉरेंस के घर पर सफेद कागज में लिखी हुई धमकी पत्थर के द्वारा घर में फेंकी गई, जिसमें लिखा गया है कि काफिर अब तेरी गर्दन उतारी जाएंगी।
नागपुर में आज एक अलग मामला सामने आया है, जिसमें shivsena के एक कार्यकर्ता को जान से मारने की धमकी दी गई। ये धमकी का संदेश पढ़कर लॉरेंस के परिवार वाले सदमे में है। लॉरेंस के बताने पर shivsena शहर प्रमुख नितिन तिवारी ने मामले की जानकारी पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार को फोन पर दी। पुलिस आयुक्त ने परिमंडल दो के डी सी पी विश्वराज तेली को एक्शन के निर्देश दिए। तिवारी ने भी फोन पर डी सी पी साहब से बात कर पोस्ट एवं धमकी पत्र की कॉपी व्हाट्सएप पर भेजी।
डी सी पी तेली ने सदर के थानेदार को तुरंत प्रभाव से मामला दर्ज करने के निर्देश दिए। shivsena ने लॉरेंस ग्रेगरी को जान का धोखा होने के कारण पुलिस सुरक्षा की मांग की है, जिस पर डी सी पी तेली ने पुलिस प्रोटेक्शन देने का आश्वासन शहर प्रमुख तिवारी को दिया है। फिलहाल लॉरेंस सदर थाने में है और एफ आई आर की प्रोसेस जारी है।
सामाजिक कार्यकर्ता के घर पे कुछ आपत्तिजनक पोस्ट करने के बाद कुछ थ्रेटन मिला है, थ्रेटन आया है, क्या कुछ जानकारी है, क्या कुछ पूरा मामला था, क्या कहना है?
फिरियादी है लॉरेंस जॉन ग्रेसरी, उम्र पैंतीस साल, मोहन नगर गड्ढीगोदाम के रहने वाले हैं ये। इन्होंने कल शाम को पुलिस स्टेशन में आके एक तकरार दी है कि तीन महीना पहले उनके घर के सामने में कोई एक अज्ञात व्यक्ति आया था टू व्हीलर वाहन लेके, उनके नाम से पूछ रहा था उनको, और जब उन्होंने बताया कि कोई लॉरेंस है तो उन्होंने अपनी गाड़ी की डिक्की खोल के उनको दिखाया था और उस गाड़ी में उनको कोई एक कोई शस्त्र जैसा कुछ सामान दिखा था और वो व्यक्ति वहाँ से चले गया था। उसके बाद में नौ तारीख को इन्होंने एक पोस्ट की थी फेसबुक के ऊपर में स्वतंत्र दिन के निमित्त और स्पीच फ्रीडम के संबंध में। इसके बाद में बारह तारीख को जब ये घर से सो के उठे और घर के बाहर में आए तो उनको घर के सामने गेट के पास में एक सफ़ेद रंग की चिट्ठी मुड़ी हुई उनको दिखी वहाँ पे, तो उन्होंने पढ़ के दिखा तो उसमें लिखा था उसमें कि तेरी गर्दन नहीं बचेगी, ऐसा कुछ उसमें लिखा उनको दिखा। तो इस बारे में उन्होंने कल हमें पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट दी, तो उनकी रिपोर्ट पे से हमने कलम पाँच सौ छः दो भादवी के तहत हमने मामला दर्ज किया है और उसकी हम लोग जांच पड़ताल कर रहे हैं।
के बारे में क्या उल्लेख था?
एक नूपुर शर्मा के बारे में एक फ्रीडम स्पीच के बारे में उसने उल्लेख किया था और भी उसने बहुत सी उसमें बातें उसने लिखी हुई थी, बहुत लंबी पोस्ट थी और ज़्यादातर तो उसने उसमें खुद के बारे में ही उसमें लिखा हुआ था उसके अंदर में। हाँ, दी गई है, जो फिरियादी है उसे हमने पुलिस सुरक्षा दी गई है।
जय Maharashtra. मैं लॉरेंस ग्रेगरी, shivsena का उपशहर प्रमुख। आ, मेरे साथ एक मामला ऐसा हुआ है कि नौ अगस्त को मैंने एक पोस्ट डाला था फेसबुक में मेरे पॉलिटिशियन पेज के ज़रिए और मेरी स्टोरी के ज़रिए, जो कि मैंने सुबह में आ, शाम के समय में पोस्ट डाला था मेरे ऑफिस के डेस्कटॉप से और सुबह के समय उसको डिलीट भी कर दिया था। और पोस्ट ऐसा था कि वो गणतंत्र दिवस के बारे में पंद्रह अगस्त का पोस्ट था, नौ अगस्त को डाला था, बारह अगस्त को मेरे को धमकी मिली है, सफ़ेद कागज़ में लाल स्याही से काफिर अब तेरी गर्दन उतारी जाएगी, ऐसा करके मेरे घर पे एक मैसेज फेंका गया है, जिसके वजह से मेरे घर वाले बहुत परेशान हैं, बहुत तनाव का माहौल फैल चुका है, पूरे वातावरण बहुत तनाव तनावपूर्ण है। आ, मेरे घर के सब लोग परेशान हैं, नियर एंड डियर वंस परेशान हैं और जो भी हमारे shivsena के पूरा नागपुर शहर सभी का कॉल आना मेरे को चालू हो गया है, लोग मेरे घर पे आ रहे हैं। और बारह अगस्त की ये घटना है, पंद्रह अगस्त को मेरे घर के सामने बिल्ली मार के डाली गई थी। उसके बाद मैंने शहर प्रमुख जो है नितिन तिवारी जी, दूषण चतुर्वेदी जी जो है हमारे एम एल ए, उनको मैंने कांटेक्ट करके ये सारी मामलात के बारे में बताया। उन्होंने मेरे को ताबड़तोड़ पोस्ट ये लिखा था कि गणतंत्र दिवस के बारे में मैंने पोस्ट लिखा था जिसमें नूपुर शर्मा के बारे में जिक्र किया गया था।
पोस्ट क्या लिखी, क्या लिखा था?
नूपुर शर्मा के बारे में अभी ये कंट्रोवर्सी चल रही है कि मैं shivsena का रहने के बाद नूपुर शर्मा को कैसे सपोर्ट कर रहा। नूपुर शर्मा को मैंने किसी भी चीज़ में कोई तरीके से सपोर्ट किया नहीं है। उसकी कंट्रोवर्सी उसके जगह जो भी उन्होंने पैगंबर के बारे में बोला वो गलत है। मैंने उस बारे में कोई सपोर्ट नहीं किया। मैंने कॉन्स्टिट्यूशनल राइट जो है, freedom of speech, independent India, seventy five glorious years, इसके बारे में जिक्र किया था। उसको फ्रीडम ऑफ स्पीच था, उसको जो बोलना था उसने आके बोला। नूपुर शर्मा के बारे में मैंने इतना बोला, कन्हैया लाल के किलिंग के बारे में बोला है जिसके बारे में तीव्र andolan shivsena शहर ने किया था वेराइटी स्क्वायर पे। मैंने कश्मीर फाइल्स के बारे में जिक्र किया है। मैंने जो मेरी उपलब्धियाँ हैं, मैं एक्स मर्चेंट नेवी ऑफिसर हूँ, उसके बारे में जिक्र किया है। मैंने स्कॉटलैंड से पढ़ाई पूरी करी है, उसके बारे में जिक्र किया। भोसला मिलिट्री स्कूल में मैं जब था, एन डी ए का एग्जाम दिया था नेशनल डिफेंस एकेडमी का, उसके बारे में जिक्र किया है।
दो हज़ार इक्कीस में कुछ लड़कियों ने जो अपने आप को हमला नहीं हुआ है, ये क्या कुछ कहना चाहेंगे?
उस मामले से रिलेटेड ये कुछ भी इशू नहीं है। वो मामला मेरे एक्सटॉर्शन का था। मेरे को मेरे से एक्सटॉर्शन मनी मांग रही थी वो लड़कियां, लड़की होने का फ़ायदा उठाया जा रहा था, तो मैंने वो अपने सीनियर को बताया था। लेकिन जब तक मैं कुछ कर पाता और जब तक कुछ एक्शन ले पाता, उन्होंने यहाँ दो चार को जमा करके उलटफेर मेरे पे ही वो झूठा इल्ज़ामात दाखिल करवाया था।
VKB news के लिए कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ वैदेही चौहान की रिपोर्ट।
भारी बारिश से किसानों की फसल को भारी नुकसान पहुंचा है। मंगरूल चीनी मिल के सामने से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग पर आज अठारह अगस्त गुरुवार को राज्य सरकार की नीति की आलोचना को लेकर चक्का जाम धरना प्रदर्शन किया गया। यवतमाल जिला एक किसान आत्महत्या प्रवण जिला है। बेलोरा मंडल में प्रशासन ने अभी तक पंचनामा नहीं किया। इसी दौरान congress कार्यकर्ताओं ने ऐसा आरोप लगाया है। andolan के दौरान मुख्यमंत्री Eknath Shinde से मदद देने की भी मांग की गई। तो VKB news के PRIME TIME news में आज बस इतना ही। कल मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।